बहुत सारा पढ़ने का मन करता है, एट टाइम्स हम टारगेट्स भी बना लेते हैं, उसके बावजूद वो टारगेट्स जो है वो अचीव नहीं हो पाते। एंड कुछ समय तो ऐसा होता है कि हम ना जाने किन किन लोगों की कस्में खा लेते हैं, बट उसके बावजूद हमारे जो टारगेट्स हैं वो कभी भी कंप्लीट नहीं हो पाते। जी हाँ, ये वो प्रॉब्लम है जो हर एक एस्पिरेंट कभी ना कभी ज़रूर फेस करता है और आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि किस प्रकार से हम फोकस्ड रह के पढ़ाई कर सकते हैं और किस प्रकार से कम समय में ज़्यादा पढ़ाई की जा सकती है एंड जो भी हम पढ़ रहे हैं उसको कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा समय तक के लिए मेमोराइज कर सकते हैं। इन सभी विषयों पर, इन सभी टॉपिक्स पर आज हम बात करने वाले हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आपसे ये गुजारिश रहेगी कि जल्द से जल्द इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please do subscribe to the channel, because ये मदद करेगा आपको अपने लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशंस को क्रैक करने में। आइए आगे बढ़ने से पहले जल्दी से आपको बता देते हैं that my name is Aditya Rai और अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम ग्रुप जो है इसमें आप क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं और यहाँ तक मेरे पास तक आप जो है पहुँच सकते हैं और अपनी बातों को पहुँचा सकते हैं। इसके अलावा एक बड़ी न्यूज़ है आप लोगों के लिए आगे बढ़ने से पहले, एंड that is कि Unacademy अभी अपने सब्सक्रिप्शंस पर आपको अप टू 35% तक का ऑफ दे रहा है। जी हाँ, और ये जो ऑफर है वो वैलिड है केवल और केवल ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई तक। तो अगर आप चाहते हो कि आपको Unacademy के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को असली विंग्स देने हैं तो फिर अभी जाइए और यूज़ करिए कोड दैट इज बार फाइव। जैसे ही आपने बार फाइव कोड का उपयोग किया, you will get to see a maximum discount of up to 35%, जो कि डेफिनेटली आपकी तैयारी को विंग्स यहां पर देने वाले हैं। तो चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि जो ये सारे के सारे डाउट्स हमारे मन में आते हैं उनको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। तो इसके लिए सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि अपनी तैयारी के दौरान, अपनी तैयारी के दौरान what is required by you is to stay motivated, to stay motivated. जी हाँ, मोटिवेटेड रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट सवाल ये उठता है कि आखिर ये मोटिवेशन आएगा कहाँ से। So for that you always have to have a reason. You always have to have a reason as to why you are preparing for any examination. For example, that reason could be any, like आपके पिताजी का सपना है, आपकी माँ का सपना है, आपका खुद का सपना है, या फिर आप देखते हो कि शायद अगर आपने इस एग्जाम को निकाला तो आपका करियर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा, या फिर आप ये देखते हो कि शायद आप इस एग्जामिनेशन को निकालने के बाद अपने परिवार को सपोर्ट कर पाओगे एंड मॉनेटरीली ये चीज़ आपके लिए अच्छी होगी। रीज़न कुड बी एनीथिंग. जो भी आपका रीज़न है, what is important is that you always stick to that reason. And जब भी कभी आपको लगता है कि शायद मेरी तैयारी में थोड़ी सी कमी हो रही है, शायद मैं थोड़ा सा डीमोटिवेटेड फील कर रहा हूं, then the only suggestion I, I would like to give you all would be that always remember the reason why you started. Why you started. This is something which is the most important thing. अगर आपने अपने रीज़न को स्ट्रांग रखा हुआ है तो जब भी कभी आपको ऐसा लगे कि आप थोड़े से हताश हो रहे हैं, जब भी कभी आपको ऐसा लगे कि आप डिमोटिवेटेड हो रहे हैं, then kindly remember the reason why you started, क्योंकि यही वो रीज़न है जो आपको इस जर्नी में आगे तक काम आएगा। क्योंकि ये जर्नी एक दिन की नहीं है, एक हफ्ते की नहीं है, एक महीने की नहीं है, बट रादर आपको हर दिन एक महीने, दो महीने, तीन महीने लगातार ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जहां पर आपको सुबह उठना है, न्यूज़पेपर को पढ़ना है, आपको current affairs पढ़ने हैं, आपको अपने जो सब्जेक्ट मैटर है जिस पे आपको टेस्ट किया जाएगा उनको स्ट्रॉन्ग करना है। तो इन पूरे के पूरे ड्यूरेशन के दौरान, इस पूरे के पूरे ड्यूरेशन के दौरान what will be required is कि आप मोटिवेटेड रहना चाहिए, and for getting that motivation there has to be a reason. Other than that, what is important is that you need to curb all the distractions. Curb all the distractions. Yes, when I say that you need to curb all the distractions, by that I mean, अगर आपको लगता है तो आप जाइए अपने परिवार वालों को कहिए कि मेरा मोबाइल फ़ोन ये रख लीजिए, एंड जब तक मेरी आखिरी सांसें ना चलने लगें तब तक आपको ये फ़ोन मुझे नहीं देना है। जी हाँ, आपको अपने ऊपर थोड़ा सा हार्श होना पड़ेगा, एंड जब आप अपने ऊपर हार्श होगे शायद तभी आपका ये जो distractions होते हैं वो छूट पाएंगे। क्योंकि आपको पता होगा जब आप मोबाइल फ़ोन का उपयोग करते हैं तो आप शुरुआत करते हो कुछ चीज़ सर्च करने जाने के लिए इंटरनेट पे, बट धीरे-धीरे पता चलता है कि दो घंटे गुजर चुके हैं और आप ना जाने कौन सी रील्स, चाहे वो आपका कच्चा बादाम हो चाहे कुछ हो, पता नहीं क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो आप देख रहे होते हैं। इसलिए the most important thing is कि आप अपने distractions को जितना ज़्यादा मिनिमाइज हो सके उतना ज़्यादा मिनिमाइज करिए, क्योंकि distractions अगर होंगे तो आप जो है फोकस बिल्कुल नहीं हो पाएंगे। इसके अलावा what is important is that you choose what you want forever over what you want now. And this is nothing but something which is famously known as discipline. Discipline लाना आपको अपने जीवन में बहुत ज़रूरी है। एंड डिसिप्लिन की अगर बात करें तो फौज में जब आप जाते हो, यानी कि जब आप एक आर्मी ऑफिसर बनना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको यही सिखाया जाता है कि डिसिप्लिन की कितनी महत्वता है। और डिसिप्लिन आपके दिन के शुरुआत से होता है, यानी जैसे ही आप सुबह सोकर उठते हैं सबसे पहले आपको अपना बेड बनाकर रखना है। ये प्रैक्टिस जो है फौज में दिलवाई जाती है। उसका बेसिक रीज़न यही होता है कि आप डिसिप्लिन्ड हो, आपको पता हो कि आप जो कार्य कर रहे हैं वो डेडिकेटेडली हर दिन कर रहे हैं। सेकेंडली, आपको जो है एक सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलेगा। एंड थर्डली, जब आप हार थक के पूरे दिन ट्रेनिंग करने के बाद आओगे अपने बैरक पे वापस तो एटलीस्ट आपका बेड इतना अच्छा बना होगा कि आपको कम से कम नींद अच्छी आएगी। तो ये कुछ एक इनिशियल पॉइंट्स होते हैं जिनकी वजह से फौज जो है आपको एक तरह से ट्रेन कर रही होती है, ना केवल physically but mentally also. And यही वो चीज़ें हैं जो हमको अपनी लाइफस्टाइल में भी इनकॉर्पोरेट करना चाहिए, एंड that is कि हमको अपने अंदर डिसिप्लिन जो है वो लाना होगा। जब हम बात करते हैं डिसिप्लिन की, तो आपको ये चीज़ इंश्योर करनी है कि अगर आपके दोस्त बाहर घूमने जा रहे हैं, वो पार्टीज करने जा रहे हैं, तो you should remember the reason why you started and what you want forever. For example, आपको चाहिए कि आप CLAT एग्जामिनेशन निकालें एंड फिर उसके बाद एक अच्छे एनएलयू से अपना लॉ करें। तो ऐसी सिनेरियो में what is more important is कि आप इस चीज़ को हमेशा दिमाग में रखें that something that you want forever is to become और rather have a career in the field of law, rather than कि अभी मैं जाकर पार्टी करूं, अभी मैं फ्रेंड्स के साथ जो है घूमने जाऊं। ये आपको जो है थोड़ा सा साइडलाइन यहां पर करना पड़ेगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट स्टेप आपको लेना होगा that would be distributing your syllabus into smaller units. आपको अपने सिलेबस को छोटे-छोटे यूनिट्स में जो है तोड़ना है। जब आप अपने सिलेबस को छोटे-छोटे यूनिट्स में तोड़ोगे तब आप धीरे से आइडेंटिफाई कर पाओगे। फॉर एग्जांपल, अगर हम बात करते हैं एक पेड़ की, तो पेड़ में आप अगर पूरे के पूरे पेड़ को एक साथ देखना चाहो तो हो सकता है आपको ये चीज़ थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स लगे। बट अगर आप देखो कि एक लीफ होती है, फिर उसके अलावा स्टेम होता है, कुछ रूट्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, ऐसे करके अगर आप चीज़ों को थोड़े-थोड़े टुकड़ों में बांटोगे तो ऑब्वियसली आपके लिए समझ पाना भी इंपॉर्टेंट होगा। सेकेंडली, आप इजीली अकाउंटेबिलिटी ला सकोगे कि आपने कितनी पढ़ाई करी है, कितने चैप्टर्स किए हैं, कितने टॉपिक्स को कवर किया है। And at the same time आपको जब छोटे-छोटे टारगेट्स आप कंप्लीट करोगे तो एक सेंस ऑफ अचीवमेंट आने लगेगा। एंड जैसे जैसे ये सेंस ऑफ अचीवमेंट आएगा तो आपके अंदर क्रेविंग जो है टू अचीव इवन मोर वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगी। इसलिए व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज कि आप इस प्रकार से अपने पूरे के पूरे सिलेबस को डिस्ट्रीब्यूट करें इनटू स्मॉल स्मॉल यूनिट्स। इसके अलावा जो इसी के साथ एंसिलरी चीज है वो ये है that you should be focusing more on understanding, focusing more on understanding rather than, rather than learning. For example, अगर मैं आज आपसे पूछता हूं कि आप बताइए आपका नाम क्या है, तो आपको अपना नाम तुरंत पता होगा। अगर मैं कहता हूं कि बताइए आपके पिताजी का नाम क्या है, तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा what is your name of your father. वहीं अगर मैं पूछता हूं अपने माताजी का नाम बताइए, आपको पता होगा। लेकिन अगर मैं बोलूं कि आपको एजुकेशन मिनिस्टर का नाम बताना है, आपको जो है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर का नाम बताना है, आपको हमारे डिफेंस मिनिस्टर का नाम बताना है, तो इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि वो चीज़ जो है वो आपको याद करने में डिफिकल्टी हो। क्यों? क्योंकि आपने जब उसको उनका नाम पढ़ा तो आप इसी उद्देश्य से पढ़ रहे थे कि मुझे ये लर्न करना है। वहीं अगर आप उसकी अंडरस्टैंडिंग बिठाने की कोशिश करते तो शायद आपको फिर कभी भी वो चीज़ याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं हमारी लाइफ में जो हमको याद नहीं करनी पड़ती है, बट अगर हमने बार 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 उनको जो है अपनी नज़रों के सामने लेकर आए तो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली हमारी चीज़ें जो है वो हमें याद होने लगेंगी। ठीक है, so please focus more on understanding the topic holistically rather than just focusing upon learning the topic. इसके अलावा मैंने पहले भी कहा है, मैं आज भी कहता हूं, पार्किंसंस लॉ पे आप थोड़ा सा फोकस करें। पार्किंसंस लॉ ये कहता है कि जिस भी चीज़ को आप ख़त्म करने के लिए जितना समय उसको देंगे वो चीज़ उतने ही समय में एक्सपैंड होती जाएगी। कहने का मतलब, आप सभी ने अपने स्कूल्स में, अपने कॉलेजेस में अगर आप अभी हैं या फिर अगर आप स्कूल में हैं तो आपने ज़रूर ये चीज़ देखी होगी कि आप अगर किसी असाइनमेंट के लिए आपको ट्वेंटी डेज़ दिए गए तो वो असाइनमेंट आप ट्वेंटी डेज़ तक हो सकता है कभी पूरा कर ही ना पाएँ। लेकिन जैसे ही आपको पता चलता है कि आज उसके सबमिशन की लास्ट डेट है तो इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि वो दो घंटे के अंदर पूरा का पूरा असाइनमेंट हो जाए। तो ये कैसे पॉसिबल है? This is possible because of the Parkinson's law, जो कि ये कहता है कि हम किसी चीज़ को कंप्लीट करने के लिए जितना समय देंगे वो काम अपने आप को उतना ही ज़्यादा एक्सपैंड करेगा। इसीलिए अपने टाइम बाउंड टारगेट्स बनाएं। टाइम बाउंड टारगेट्स बनाना जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। And please focus upon please focus upon the first point जहां पर हम बात कर रहे थे कि हमको जो है क्या करना है, मोटिवेटेड रहना है। Focus upon the second point जहां पर हम क्या कह रहे थे कि आपको जो है डिसिप्लिन रहना है। तो अगर आप डिसिप्लिन रहते हुए, अगर आप फोकस रहते हुए टाइम बाउंड टारगेट्स अपने बनाते हैं और उनको कंप्लीट करते हैं, then definitely this is going to help you. इसके अलावा जो यहां पर मैं आपको पॉइंट बताना चाहूंगा, दैट इज रिवाइज लेस. जी हाँ, ये थोड़ा सा सुनकर आपको शॉक लग सकता है, but this is important. Revise less but recall more. This should be your strategy. कहने का तात्पर्य, आप जिस भी टॉपिक को पढ़ रहे हो, सोने से पहले उस टॉपिक को आप एक पेपर में लिखने की कोशिश करिए। जो भी चीज़ आपने पढ़ी है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपने एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में पढ़ा है तो अब आपको अपनी आंखें बंद करनी है और सोचना है कि आपने एंटी डिफेक्शन के बारे में क्या-क्या पढ़ा था, और फिर उसके बाद उसको एक पेपर पे नोट डाउन करने की कोशिश करिए। उसके बाद आप दोबारा से एंटी डिफेक्शन टॉपिक को खोलिए और ये देखिए कि क्या वो चीज़ें थी जो शायद आपने मिस कर दी, एंड फिर उन चीज़ों को दोबारा से यहाँ पर लिखिए रिवाइज करने के बाद। ऐसी एक्सरसाइज जब आप एक से दो बारी कर लेंगे तो फिर वो पर्टिकुलर टॉपिक आपका बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, उसके बियॉन्ड आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसलिए मैं कहता हूं, जब आप रीड करते हैं उसके बाद आप रिवाइज करते हैं, रिवाइज करने के बाद आप रिकॉल करिए, एंड अगर रिकॉल करने पे आपको ये रियलाइज होता है कि अभी भी कुछ चीज़ें मिसिंग है तो वापस से उसको रिवाइज करिए, बिकॉज अल्टीमेटली जितना ज़्यादा आप रिविजन, जितना ज़्यादा आप रिकॉल टेक्निक का उपयोग करेंगे, उतना ज़्यादा ये आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाला है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो आपको ये पता होना चाहिए दैट ये एग्जामिनेशन या कोई भी examination for time being completely depends upon a faith and belief.
फेथ एंड बिलीफ। अगर हम बात करें हमारे जो एथलीट थे नीरज साहब, जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने जैवलिन जो है उसमें हमको ओलंपिक पदक दिलाया है। तो अगर हम जैवलिन की बात कर रहे हैं तो आपको पता है कि अगर आपने गौर से उनके पूरे एक्ट को देखा हो तो जैसे ही वो जैवलिन को फेंक फेंकते थे उसके बाद वो तुरंत पीछे मुड़ जाते थे ये उसको सेलिब्रेट करने के लिए, बिकॉज उनको इतना फेथ, इतना बिलीफ अपने थ्रो पे होता था। बट ये फेथ और ये बिलीफ उनको अपने थ्रो पे कैसे आया? क्या ऐसे ही उन्होंने एक्शन मारने के लिए किया ऐसा? तो answer is no. But rather उनको ये फेथ एंड बिलीफ अपने ऊपर इसलिए आया क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिस कर रखी थी। एंड यही प्रैक्टिस आपको करनी है। ये प्रैक्टिस आप कैसे कर सकते हैं? ये प्रैक्टिस के लिए मैं आपको हमेशा कहता हूं, सबसे पहले पीवाईक्यूज देखिए, सबसे पहले पीवाईक्यूज देखिए। आप ये एनालाइज तो करिए that what exactly are you getting into. सबसे पहले आपको पीवाईक्यूज देखना है, साथ ही साथ आपको जो है सिलेबस देखना है। जब आप इन दो चीज़ों पे अपनी पकड़ बना लेते हैं, जब आप इन दोनों ही चीज़ों पे अपनी पकड़ बना लेंगे, तब जाकर आपको मॉक्स देना है। Mocks is nothing but basically your practice. जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए ये बेनिफिशियल होने वाला है। एंड प्लीज़ मेक श्योर कि जो भी मॉक्स आप दे रहे हो वो मॉक्स आपके एग्जाम ओरिएंटेड होना चाहिए। अगर आप इंटरनेट की दुनिया में, आपको पता है कि बहुत सारे मॉक्स फ्रीली भी अवेलेबल होते हैं, बट वो मॉक्स आपके एग्जाम ओरिएंटेड नहीं होंगे या फिर वो आउटडेटेड होंगे। So for if in case you are preparing for 2024, you should make sure कि आप वही एग्जाम, वही मॉक टेस्ट दे रहे हैं जो 2024 के लिए स्पेशली क्यूरेट किए जा रहे हैं। इसके अलावा मैं हमेशा एक पॉइंट बोलता हूं, and that is taking breaks. Breaks लेना सर बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ब्रेक्स अलग-अलग किस्म के होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक ब्रेक होता है जो आपके कंसंट्रेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप 20-20-20 का रूल फॉलो करें। What is this 20-20-20 rule? 20 rule, 20-20-20 rule ये कहता है कि आपको हर 20 मिनट्स के बाद, हर 20 मिनट्स के बाद 20 सेकेंड्स के लिए एटलीस्ट 20 फीट की दूरी तक अपनी नज़रों को रखना है। कहने का तात्पर्य, चूंकि हम बुक्स पढ़ रहे होते हैं, हम लैपटॉप में पढ़ रहे होते हैं, तो हमारा डिस्टेंस जो है वो किसी भी सब्जेक्ट मैटर से बहुत कम होता है। तो जब आप एक बारी 20 मिनट तक के लिए पढ़ाई कर लेते हैं तो फिर अपनी आंखों को ऊपर उठाइए, आसपास की दीवारें जो कम से कम 20 फीट की दूरी पे हों उनको आप 20 सेकंड के लिए देखिए। ये एक्सरसाइज साइंटिफिकली प्रूवन एक्सरसाइज है जो कि आपके कंसंट्रेशन को बढ़ाने में आपकी मदद करेगी। एंड इसके अलावा अपने ब्रेन को रेस्ट देने के लिए आप 50-10 का जो है रेशो रखें। कहने का तात्पर्य 50 मिनट्स आपको पढ़ाई करनी है एंड देन 10 मिनट्स जो है आपको रेस्ट करना है। बट when I से रेस्ट करना है तो ये वो टाइम नहीं होना चाहिए जब जहां पर आप तुरंत फ़ोन उठाकर रील्स देखने लग गए, या ये वो टाइम नहीं होना चाहिए जहाँ पर आप जो है बहुत ही ज़्यादा तेज़ गाने बेस वाले सुनने लगे हों। नहीं, रादर आई वुड से अगर आप चाहते हैं तो इन 10 मिनट के लिए वो एक्टिविटी करिए जो आपको करना सबसे ज़्यादा पसंद है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप चाहते हो कि आपको जर्नलिंग पसंद है तो आप लिखिए। अगर आपको पसंद है कि मुझे गाना गाना पसंद है, प्लीज़ गाना गाइए। अगर आपको पोएम लिखना पसंद है, प्लीज़ पोएम लिखिए। अगर आपको सॉन्ग सुनना पसंद है, सॉन्ग सुनिए, बट सूदिंग सुनिए जो कि आपको बहुत ज़्यादा जो है बेस और ये सारी चीज़ों के अंतर्गत ना लाएं और आपको पैल्पिटेशन जैसी चीज़ें जो है वो महसूस ना हो। इसलिए सूदिंग चीज़ों को आप सुनिए ताकि आपका ब्रेन अभी भी जो है वो अटेंटिव रहे। तो अगर आप ये दो एक्सरसाइजेस करते हैं देन डेफिनेटली आप बहुत ज़्यादा आउटपुट निकाल सकते हो किसी भी पर्टिकुलर गिवन टाइम फ्रेम से। ठीक है, इसके अलावा very important thing is make a dedicated plan. You should make a dedicated plan. And ये डेडिकेटेड प्लान कब बनना चाहिए? ये डेडिकेटेड प्लान बनना चाहिए रात को सोने से पहले, अबाउट कि नेक्स्ट डे आप क्या करने वाले हो। बिकॉज अगर आप नेक्स्ट डे उठ रहे हो एंड उसके बाद आपके पास लेट सपोज स्कूल, ट्यूशंस ये सब निकाल के 4 से 5 घंटे की पढ़ाई रहती है, उस 4 से 5 घंटे में आपको ये सोचना नहीं है कि मुझे कल क्या करना है या रादर मुझे आज क्या करना है। रादर आपको वो टाइम को इफेक्टिवली यूटिलाइज करना है। इसीलिए सोने से पहले एटलीस्ट 10 मिनट जो है वो आप एक प्लान बनाने के लिए दीजिए। फॉर एग्जाम्पल कि I will wake up at let suppose seven o'clock, जो भी आपका टाइम हो, फिर उसके बाद मैं ब्रेकफास्ट करूंगा, नहाऊंगा, सारी चीज़ें करूंगा, then I will sit to study. जब मैं स्टडी के लिए बैठूंगा तो मेरा फर्स्ट स्लॉट जो होगा उसमें मैं क्या चीज़ें पढ़ रहा हूँगा और ये कितने घंटे का होगा। फिर सेकंड स्लॉट जो होगा उसमें मैं क्या चीज़ें पढ़ रहा हूँगा, ये कितने घंटे का होगा। थर्ड स्लॉट जो है वो मैं क्या कितनी देर पढ़ रहा हूँगा और ये, अ, किस टॉपिक के बारे में होगा। इस तरह से आपको हर दिन का प्लान पहले से ही बना के रख लेना है before coming of that particular day. And last but not the least, yes, this journey is not about a day. This journey is not about few hours. This journey is definitely not about certain weeks, but rather this is a long journey. And since it is going to be a long journey, it requires you to, to be mature, to be mature enough. It requires you to be healthy enough. आप यहाँ पर अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं बीमार होना। इस चीज़ को याद रखिए। अगर आप बीमार होते हैं तो वो आपका लॉस है, क्योंकि उतने समय में बाकी लोग आपसे आगे निकल जाएंगे जो इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसलिए what is required is that you eat healthy, that you eat healthy.
Okay, I found this on the web for what is required.
It is very it is very much important कि आप जो है हेल्दी खाना खा रहे हैं, क्योंकि अगर आप जंक फूड खाएंगे इस दौरान, तो डेफिनेटली आपका ब्रेन जो है उसमें भी जंक चीज़ें ही ज़्यादा जाएंगी और ब्रेन आपका उतना ज़्यादा इफेक्टिवली काम नहीं करेगा। तो इसलिए हेल्दी, हेल्दी फूड खाइए, जितना ज़्यादा आप हेल्दी फूड खाएंगे उतना आपका ब्रेन अच्छे से काम करेगा। इसके अलावा please spare some time for exercising, it is very important for you. When I say exercises आपको करनी है, that doesn't mean कि आपको जिम जाना है, प्रोटीन लेना है, ये सारी चीज़ें I am not at all suggesting you. What I am saying is कि आप कुछ भी ऐसी एक्सरसाइज करिए जिससे कि आप 30 मिनट्स के लिए एक्टिव रहते हैं, आप जो आपकी हार्ट बीट जो है वो तेज़ हो रही है एंड आप स्वेट भी कर रहे हो, क्योंकि इन सभी चीज़ों से आपके अंदर ऑक्सीजन जाएगी एंड जब आपके अंदर फ्रेश ऑक्सीजन आप इनहेल करेंगे वो आपके ब्रेन तक जाएगी, जो ब्रेन की सेल्स को रेजुविनेट करेगी एंड चूंकि वो रेजुविनेट होगी तो उसकी जो कैपेसिटी है वर्क करने की वो ज़्यादा बेहतर होगी। इसलिए व्हाट इज़ इंपॉर्टेंट इज कि आप हेल्दी रहें। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि आप अच्छा खा रहे हैं, आप अच्छी एक्सरसाइज कर रहे हैं एंड प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपने आप को बीमारियों से दूर रख रहे हैं। ऐसी कुछ भी चीज़ ना करें जो आपको किसी भी तरह से बीमार कर सकती है इस दौरान, ठीक है। I hope things are clear till here. इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि फॉर दोज किड्स जो अभी भी ये डिसाइड ही कर रहे हैं कि आखिर उनको अपनी तैयारी कैसी करनी है, तो मैंने अभी आपको बताया कि Unacademy जो है आपके लिए बहुत ही बड़ा एक ऑफर लेकर आया है और ये ऑफर आपको अप टू 35% तक का ऑफ देता है on all iconic batches. Whereas अगर आप प्लस बैचेस की बात करते हो तो 25% का ऑफ एंड साथ ही साथ 3 मंथ्स का एक्सटेंशन मिल रहा है। कहने का मतलब 6 मंथ्स के लिए आपका जो कोर्स होता है वो आपको इन टोटल 9 मंथ्स के लिए मिलेगा। इस, इसको आप कैसे अवेल कर सकते हैं? With the help of a code bar five. जैसे ही आप पोर्टल पे जाएंगे और बार फाइव कोड का उपयोग करेंगे, you will, uh, be able to avail these offers और ये ऑफर आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा डिस्काउंटेड प्राइस में अफोर्डेबल तरीके से बेस्ट एजुकेशन जो है वो पाने के लिए, ठीक है। तो आई वुड सजेस्ट अभी जाइए because still 4 months are left और अगर इन 4 मंथ्स की आप बहुत इफेक्टिवली तैयारी करते हो तो CLAT इज डन एंड चूंकि आपके पास 9 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन होगा, एलिट, स्लैट, एलसेट, एम एच सी ई टी, ये सारे एग्जामिनेशंस की तैयारी आप आगे आने वाले समयों में कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जैसा कि मैंने आपको बताया है और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि लीगल current affairs और legal reasoning के लिए I have already started my dedicated batch. इस बैच को आप जो है Unacademy के स्टोर से जाके परचेस कर सकते हो, बट इसको परचेस करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए that what you are getting into. कहने का तात्पर्य, अगर आप इस बैच में आ रहे हो तो मैं आपको बता देता हूं that is that this particular batch is the best batch available all over India for CLAT legal reasoning. जी हाँ, क्यों? क्योंकि इसमें होंगी वो सारी चीज़ें जो आपको एग्जाम में legal reasoning में आ सकती है, चाहे हो एक्ट्स, चाहे हो बिल्स, चाहे हो किसी प्रकार का पब्लिक पॉलिसी इशू, या फिर आपका basic laws such as contract, constitution, IPC, torts, वो सभी चीज़ें जो एग्जाम निकालने के लिए इंपॉर्टेंट है legal reasoning की, वो आपको इस बैच में देखने को मिलेंगे।
आपको करना क्या है, सिर्फ जाना है और बार फाइव कोड जो है उसको लगाना है। जैसे ही आप बार फाइव कोड लगाओगे, बी ए आर फाइव, आपको देखने को मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट जो Unacademy के पोर्टल पे अवेलेबल है। इसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक प्रैक्टिस चालू नहीं की है, मॉक टेस्ट चालू नहीं किए हैं, please for God sake I would say start doing them. And Unacademy इसीलिए आपके लिए ये ऑफर लेकर आया है जहां अप टू 40% का ऑफ आपको देखने मिलेगा on the all India mock test series. और ये जो all India mock test series for CLAT and AILET है, ये टोटल 35 मॉक टेस्ट आपको यहाँ देखने मिलेंगे। एंड ये जो 35 मॉक टेस्ट हैं, इसमें 30 आपके फुल लेंथ मॉक टेस्ट हैं फॉर CLAT, 5 आपके फुल लेंथ मॉक टेस्ट हैं फॉर एलिट। यानी जितने भी एन एल यूज़ हैं इंडिया में, उनमें जाने के लिए आपको ये मॉक टेस्ट सीरीज जो है, जो कि होगी एकदम एग्जाम ओरिएंटेड और अपडेटेड। तो अब आई बिलीव कि आपको यहाँ पर कुछ भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, because you are getting everything just at the price of 3150, which can be even reduced more by using the code bar five. तो जैसे ही आप बार फाइव कोड का उपयोग करेंगे, you will get even more discount. So with this, I would like to thank every one of you for being here. For those kids who are preparing for 2025, CLAT 2025 के लिए Ace Legal Batch is already live, and for 2024 जहां पे आप CLAT, AILET, MHCET, SLAT या LSAT इनकी तैयारी कर रहे हो, तो इसके लिए the Warriors Batch is already live. जी हाँ, इस वॉरियर्स बैच में अग्निमित्र सर आपको लॉजिकल रीजनिंग पढ़ाएंगे, लीगल मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा, GK and CA Keshav Malpani sir के द्वारा पढ़ाया जाएगा, वैष्णव पांड-, वैष्णवी पांडे मैम जो हैं वो आपको इंग्लिश पढ़ा रहे होंगे और पूजा मैम आपको क्यूटी जो है वो पढ़ा रहे होंगे। इन सभी को अवेल करने के लिए आपको जो है कोड का यूज़ करना है बार फाइव। जैसे ही आप इस कोड का यूज़ करोगे, you will get to see the maximum discount for your preparation, and yes, it will be CLAT exam oriented preparation. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.